Generative perspective. Dear students, मुझे Generative Perspective या जनरेटिव ग्रामर के बारे में आपसे बात करनी है। नोम चॉम्स्की इसका बड़ा प्रोपोनेंट था, इसको पेश करने वाला। The rules determining the structure of sentences and interpretation of sentences that speakers accept as belonging to the language, यानी जिस लैंग्वेज से वो बिलोंग करते हैं वो उसके स्ट्रक्चर सेट सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर को एक्सेप्ट करते हैं और उसको वो बोलते हैं और उसको इंटरप्रेट करते हैं। और theory of competence, generative grammar में या Generative Perspective में आगे ज़ैली तौर पर थियरी ऑफ कॉम्पिटेंस है, यानी यानी महारत की theory, a model of psychological system of unconscious knowledge. ये अनकॉन्शियस नॉलेज का एक सिस्टम, साइकोलॉजिकल सिस्टम है और that motivates a speaker ability to produce and interpret utterances in the in a language. किसी लैंग्वेज में भी ये बोलने वाले को वो इंस्पायर uh, करता है या उसको मोटिवेट करता है कि वो वो वर्ड्स को बोले और इसको इंटरप्रेट करे। जनरेटिव ग्रामर में uh, ये भी क्लेम करती है the theory of cognitive psychology of a language and a model of psychology of language, यानी ये भी क्लेम करती है कि जनरेटिव ग्रामर जो है वो कॉग्निटिव साइकोलॉजी और a model of psychology of language है, ये इसका भी वो क्लेम करती है। तो उसमें रूल्स जो है, descriptive rules describe how people perceive actually the words and speaks correctly, यानी वो वर्ड्स को कैसे परसीव करते हैं और किस तरह करेक्टली वो उनको बोलते हैं। और वो वो ये क्लेम करते हैं कि use whom not who. Generative grammar was welcomed widely, यानी हिस्टोरिकली अगर आप देखें तो जब ये शुरू में, ये स्टार्ट में ये इसको बहुत वेलकम किया गया as a way of formalizing the hidden set of rules person knows, यानी जो अफराद वो रूल्स को जानते हैं वो उसको उन्होंने formalizing of the hidden set of rules के बारे में, यानी उनको इसको बहुत स्टार्ट uh, में एक्सेप्ट किया। When they know their native language and produce grammatical associate words and sounds, तो वो ग्रामेटिकल वर्ड्स और साउंड्स बोलते हैं इसकी मदद से। और ताहम नोम चोम्स्की जो है इसके बारे में वो इस बार बार इस पर वो इस, इस बात पर एतराज़ करता है और इसको वो पूरी तरह सेकंड नहीं करता। तो ये जनरेटिव ग्रामर जो थी आइडियाज़ जिसके बारे में आ, मैंने अभी आपसे बात की।